नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Teacher Solution के यूट्यूब चैनल पे। Guess Paper की सीरीज में आज हम स्टार्ट करेंगे आपका Contemporary India And Education के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, जो कि आपका B.Ed 1st Year का आपका सब्जेक्ट रहता है। रोहिलखंड यूनिवर्सिटी से अगर आप बीएड कर रहे हैं, B.Ed 1st Year में है, तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपको Guess Paper series के थ्रू बता रहा हूँ, 100% वो आपके एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे। और 2024 की जो आपकी Guess Paper की जो सीरीज है वो रोहिलखंड यूनिवर्सिटी की B.Ed 1st Year की स्टार्ट हो चुकी है। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आपके पास वीडियो के नोटिफिकेशन आते रहे। कोई भी वीडियो आपकी बिल्कुल भी मिस नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जो आपके एग्जाम है भाई वो बहुत जल्दी स्टार्ट है और आपके पास बिल्कुल की बिल्कुल भी टाइम नहीं है, ठीक है ना। और इस थोड़े से टाइम में कुछ सेलेक्टेड क्वेश्चंस ही आपको तैयार करने होंगे जो कि आपके पेपर में आपको देखने को मिले, और वही हम करा रहे हैं। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं Contemporary India And Education के कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको दिखाई देते हैं। वो ये क्वेश्चंस आपको फटाफट से अपने क्वेश्चन बैंक में टिक कर लेने हैं और स्क्रीनशॉट भी ले लेना है, ठीक है। तो चलिए फटाफट से अपना क्वेश्चन बैंक निकाल लीजिए और स्टार्ट करते हैं आज के कंटेम्प्रेरी इंडिया के क्वेश्चंस, ठीक है। Contemporary India Education यानी कि सीधी सी बात है भाई, एजुकेशन के बारे में बहुत ज़्यादा बात होगी और एजुकेशन से रिलेटेड यानी कि शिक्षा से रिलेटेड एक क्वेश्चन जरूर आएगा 100%, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखना, शिक्षा से रिलेटेड एक क्वेश्चन जरूर आएगा, ठीक है। शिक्षा के संप्रत्यय एवं प्रकृति की विवेचना कीजिए। भारतीय संविधान में शिक्षा के लिए संवैधानिक प्रावधान क्या है, ठीक है ना। या फिर शिक्षा को परिभाषित कीजिए, यानी कि आपको ये तो पता होना चाहिए कि शिक्षा क्या है, शिक्षा का अर्थ, ठीक है, शिक्षा के कार्य, शिक्षा प्रकृति, उसका उद्देश्य, ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। शिक्षा की परिभाषा हो, शिक्षा क्या है, शिक्षा की परिभाषा एक ही बात होती है, ठीक है। शिक्षा का अर्थ, शिक्षा की परिभाषा में लिख देंगे तब भी एक ही बात है, ठीक है। चलिए, शिक्षा को परिभाषित कीजिए, शिक्षा की विभिन्न धारणाओं एवं कार्यों की विवेचना कीजिए, ठीक है। शिक्षा के कार्य जरूर आपको करके जाने हैं, ठीक है। समय और स्थान के संबंध में शिक्षा का अर्थ है ना, प्रकृति, उद्देश्य का वर्णन कीजिए, या फिर शिक्षा को परिभाषित कीजिए। एक समाज में विभिन्न स्तरों पर शिक्षा के क्या कार्य हैं, चर्चा कीजिए। यानी कि शिक्षा के कार्य आपको करके जाना है भाई, 100% आता ही है, चाहे वो समाज में पूछे चाहे वो कहीं भी पूछे, है ना। घुमा घुमा के बस एक ही क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका वही है, ठीक है, अभी एक ही क्वेश्चन चल रहा है। शिक्षा के अर्थ, प्रक्रिया, स्वरूप तथा प्रकारों के बारे में विस्तृत विवेचना कीजिए। एक ही क्वेश्चन है कि शिक्षा का अर्थ, शिक्षा के कार्य, है ना, उसकी प्रकृति, ठीक है, ये सारी चीजें आपको एजुकेशन से रिलेटेड करके जानी है, इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, अभी भी वही है, ठीक है। शिक्षा के कार्य क्या है, संक्षेप में समझाइए। मानवीय जीवन में शिक्षा के क्या कार्य हैं, ठीक है, यहाँ मानवीय जीवन यानी कि आपके ह्यूमन लाइफ में पूछ लिया, ठीक है।
आर्थिक विकास में शिक्षा की भूमिका की विस्तृत विवेचना कीजिए भाई, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, एक ही क्वेश्चन है, रिपीटेड क्वेश्चन है, घुमा घुमा के पूछ रहा है, एक अच्छा सा आंसर तैयार कर लेंगे तो इन सभी क्वेश्चन में एक अच्छा सा आंसर आपका चल जाएगा, ठीक है। अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा और या फिर इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा भाई। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है, बहुत आता है, ठीक है, प्रकृतिवाद बहुत आता है, ठीक है, करके जाना है। देखो कैसे कैसे क्वेश्चन करता है। प्रकृतिवाद क्या है, ठीक है, नेचुरलिज्म के बारे में पढ़ के जाना है, ठीक है। प्रकृतिवाद क्या है, प्रकृतिवाद ने भारतीय शिक्षा के उद्देश्यों को कहाँ तक प्रभावित किया, या फिर प्रकृतिवाद के दर्शन की विवेचना कीजिए एवं शिक्षा प्रणाली में इसके महत्व की चर्चा कीजिए, या फिर आदर्शवाद तथा प्रकृतिवाद के मध्य अंतर, ठीक है भाई, 2022 में पूछा गया था क्वेश्चन, ठीक है। 2023 में क्या आया क्वेश्चन इससे रिलेटेड कि आदर्शवाद क्या है, है ना, इस संदर्भ में प्लेटो के शैक्षिक विचारों की व्याख्या कीजिए। यानी कि आदर्शवाद और प्रकृतिवाद दोनों में अंतर आपको अगर पता होगा ना, तो फिर वो चाहे आदर्शवाद से कुछ भी पूछे और प्रकृतिवाद से कुछ भी पूछे, आप इजीली लिख दोगे। तो आप डिफरेंस तैयार कर लो, फिर आप फिर कैसा भी क्वेश्चन करे आप आराम से इजीली लिख दोगे, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है आदर्शवाद और प्रकृतिवाद, तैयार करके जाना, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लो और इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा भाई, वो आपका है कि सामाजिक विकास में निमित्त शिक्षा के कार्यों पर प्रकाश डालिए, ठीक है। Throw light on the functions of education as a social development, ठीक है। सामाजिक परिवर्तन में शिक्षा की भूमिका की विवेचना कीजिए। देखो सीधी सी बात क्या आ रहा है, सामाजिक परिवर्तन के बारे में पूछ रहा है, ठीक है, कि सामाजिक परिवर्तन में जो आपकी एजुकेशन है उसका क्या रोल है, ठीक है ना। सामाजिक परिवर्तन से आप क्या समझते हैं, सामाजिक परिवर्तन में होने वाले कारकों को स्पष्ट कीजिए तथा इस संबंध में विद्यालय की भूमिका को वर्णित कीजिए। शिक्षा की भूमिका, विद्यालय की भूमिका, ये क्या हमारी जो लाइफ है, सोशल लाइफ है, उसमें क्या चेंजेस लाती है, क्या रोल है, ठीक है, सीधी सी बात वही है, ठीक है। एक बार रीडिंग कर लोगे इजीली, आपको इजीली समझ में आ जाएगा, ठीक है। सामाजिक परिवर्तन में शैक्षिक समानता की भूमिका की विवेचना कीजिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो सामाजिक में सामाजिक परिवर्तन हो रहे हैं, शिक्षा उसमें क्या चेंज ला रही है, क्या रोल है, ठीक है, या स्कूल का क्या रोल है, ठीक है, वो सारी चीजें तो इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। इजी क्वेश्चन है, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा या फिर इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अभी वही क्वेश्चन चल रहा है कि समाज में समाज में परिवर्तन हो रहा है और शिक्षा का क्या रोल है, ठीक है। सामाजिक परिवर्तन के कारक तथा बाधक तत्वों को संक्षेप में समझाइए, ठीक है ना। What are the factors affecting and resisting social change, explain in brief, ठीक है। या फिर सामाजिक परिवर्तन से आप क्या समझते हैं, 2023 में आया क्वेश्चन, ठीक है, रिपीटेड है, देखो अभी पीछे गया था ये क्वेश्चन, ठीक है, रिपीटेड है कि सामाजिक परिवर्तन से आप क्या समझते हैं, सामाजिक परिवर्तन में शिक्षा की भूमिका की विवेचना कीजिए। रिपीटेड है बिल्कुल, ditto same question, important question है, ठीक है, करके जाना है। समझ गए आपके सामाजिक परिवर्तन से रिलेटेड कैसे कैसे क्वेश्चन पूछेगा कि उसका एजुकेशन पे क्या रोल है और स्कूल से क्या रोल है, ठीक है, वो सारी चीजें, ठीक है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा, अपने क्वेश्चन में क्वेश्चन को टिक कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, एनसीएफ भाई, ठीक है, करके जाना है राष्ट्रीय ज्ञान आयोग, नेशनल नॉलेज कमीशन, ठीक है, नेशनल नॉलेज कमीशन यानी कि राष्ट्रीय ज्ञान आयोग 2005, ठीक है, करके जाना है, इंपॉर्टेंट रहता है, काफी बार पूछा गया, ठीक है। राष्ट्रीय ज्ञान आयोग 2005 की प्रमुख सिफारिशों का वर्णन कीजिए, या फिर राष्ट्रीय ज्ञान आयोग 2006-2009 की महत्वपूर्ण सिफारिशों का संक्षेप में वर्णन करें, या फिर राष्ट्रीय ज्ञान आयोग क्या है, राष्ट्रीय ज्ञान आयोग के क्षेत्र क्या है विस्तार से समझाइए, या फिर विद्यालय शिक्षा के लिए राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा एनसीएफ 2005, यहाँ पे इन्होंने एनसीएफ पूछ लिया है ना। देखो एनसीएफ अलग है और राष्ट्रीय ज्ञान आयोग अलग है, ठीक है, एनकेसी अलग है, ठीक है, तो एनकेसी और एनसीएफ दोनों करके जाने हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। हमने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा या फिर इनका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए जो इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है, एनसीएफ स्टार्ट हो गया कि विद्यालय शिक्षा के लिए राष्ट्रीय पाठ्यक्रम की रूपरेखा 2005 की मुख्य विशेषताओं का विस्तार से वर्णन करिए, यानी कि एनसीएफ 2005 के बारे में आपको बताना है, ठीक है, उसके क्या आपको फीचर्स बताने हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ज्ञान आयोग, यानी कि यहाँ पे इन्होंने एनकेसी पूछ लिया, ठीक है, राष्ट्रीय ज्ञान आयोग, राष्ट्रीय ज्ञान आयोग 2005 पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखी है भाई, दोनों करके जाना है आपको, एनकेसी भी और एनसीएफ भी, ठीक है, इंपॉर्टेंट रहता है, एक बार पढ़ लेना, आपके समझ में आ जाएगा, ठीक है। इसको टिक कर लो या फिर इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका ये है, शिक्षा एवं दर्शन, ठीक है। शिक्षा एवं दर्शन में संबंध स्पष्ट कीजिए, clarify the relationship between the education and psychology, philosophy, sorry, है ना। फिलोसफी और एजुकेशन के बीच में आपको क्या डिफरेंस बताना है, ठीक है ना। शिक्षा और दर्शन के संबंध का वर्णन कीजिए, ठीक है। Describe the relationship between the education and philosophy, ये थोड़ा ब्लर हो रहा है, ठीक है। शिक्षा दर्शन का ज्ञा, शिक्षा दर्शन का ज्ञाता, ज्ञातात्मक पहलू है, इस कथन के संदर्भ में शिक्षा व दर्शन के संबंध का वर्णन कीजिए। एक ही क्वेश्चन है, रिपीटेड क्वेश्चन है। सीधी सी बात यह है कि शिक्षा और दर्शन में क्या संबंध है, ठीक है, वो आपको बताना है, ठीक है ना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार रिपीट हुआ है, आ जाता है, एक बार इसको पढ़ के जाइएगा, ठीक है, एजुकेशन और फिलोसफी में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण के भारतीय शिक्षा व्यवस्था पर पड़े प्रभावों के बारे में चर्चा कीजिए, ठीक है। Discuss about the impact of liberalisation, privatisation and globalisation on education system in India, ठीक है। अ, शिक्षा के निजीकरण से आप क्या समझते हैं, हमारी शिक्षा प्रणाली पर इसके प्रभाव की विवेचना कीजिए। What do you understand by the privatisation of education, discuss its impact on our educational system, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैश्वीकरण से आप क्या समझते हैं, शिक्षा पर वैश्वीकरण के प्रभाव को स्पष्ट कीजिए। देखो सीधी सी बात यही है भाई, आ, ये वाला कर लोगे ना आप, पहले वाला क्वेश्चन तैयार कर लोगे तो नीचे के दो अपने आप हो जाते हैं, यानी कि आपका उदारीकरण भी यहाँ हो जाता है, निजीकरण भी और वैश्वीकरण भी, है ना। प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन और आपका लिबरलाइजेशन तीनों यहाँ पे हो जाते हैं, ठीक है। तो एक ही क्वेश्चन कर लो, ठीक है, तीनों के दोनों नीचे के अपने आप हो जाते हैं, इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है, करके जाना है। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा।
आगे बढ़ते हैं भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा वो ही अभी तो है ना, अभी वही क्वेश्चन चल रहा है। वैश्वीकरण को परिभाषित करें, वैश्वीकरण की प्रक्रिया में शिक्षा की भूमिका विस्तार, वही रिपीटेड क्वेश्चन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भाई इंपॉर्टेंट, महिला सशक्तिकरण, women empowerment, very very important question, ठीक है, पढ़ के जाना है जरूर, ठीक है। महिला सशक्तिकरण से आप क्या समझते हैं, संक्षिप्त वर्णन कीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा या फिर इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है, भारतीय संविधान से रिलेटेड आपके पेपर में भाई एक क्वेश्चन जरूर आता है, ठीक है, किस किस तरह से आता है आइए देखते हैं कि भारतीय संविधान के अंतर्गत कौन से बाल अधिकार हैं, यानी कि आपको सारे बाल अधिकार पता होने चाहिए जो आपके भारतीय संविधान में है, ठीक है, यानी कि चाइल्ड राइट्स के बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और कैसे पूछता है कि भारतीय संविधान में उल्लेखित नीति निर्देशक तत्व डीपीएसपी के बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है ना। नीति निर्देशक तत्व सिद्धांत, इन तत्वों के वर्गीकरण को संक्षेप में समझाइए, नीति निर्देशक तत्व पढ़ के जाना, ठीक है, आपकी जीके की भी तैयारी हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं, एक भारतीय नागरिक के लिए भारतीय संविधान में किन मूल अधिकारों एवं कर्तव्यों को वर्णित किया गया है? भैया देखो, मूल अधिकार भी और आपके मूल कर्तव्य भी और नीति निर्देशक तत्व भी है ना, और ये बाल अधिकार भी, यानी कि एक तरह से पूरा संविधान आपको पढ़ा देगी आपकी ये बीएड, ठीक है। नेक्स्ट क्या पूछा है 2023 में ये क्वेश्चन आपके पूछे गए, ठीक है, ये वाला भी और ये वाला भी, ठीक है, कि अनुसूचित जाति और जनजातियों को उनके हितों की रक्षा के लिए प्रदान किए गए संवैधानिक अधिकारों पर चर्चा कीजिए, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, संविधान से रिलेटेड ये सभी क्वेश्चन पढ़ जाना, ठीक है, एक क्वेश्चन जरूर आएगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट रहता है, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लो या फिर इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, शिक्षा का अधिकार। शिक्षा का अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ एक दो हज़ार नौ पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, ठीक है, शॉर्ट नोट लिखना है आपको राइट टू एजुकेशन एक्ट 2009 पे, ठीक है। औपनिवेशिक शिक्षा की समालोचना कीजिए, critical examine the colonial education, ठीक है। तो इस पे आपको क्या है, एक छोटा सा पैरा लिखना है, ठीक है। राष्ट्रीय पाठ्यक्रम ढांचा एनसीएफ 2005 फिर से रिपीटेड क्वेश्चन है ये तो, ठीक है। तो ये करके जाना है आपको, औपनिवेशिक ये अलग है, शिक्षा का अधिकार अलग है, दोनों क्वेश्चन अलग है, ये तो आपका रिपीटेड हो गया, तो दोनों क्वेश्चन अलग है, ठीक है, करके जाना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहेगा, मॉन्टेसरी का क्या योगदान है भाई, शिक्षा में मॉन्टेसरी के योगदान की व्याख्या कीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, contribution of Montessori important question रहता है, अपने क्वेश्चन में इसको टिक कर लीजिएगा या फिर इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है, दोनों अलग अलग क्वेश्चन है, ठीक है।
समन्वित बाल विकास योजना पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, अलग क्वेश्चन है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। और बालकों के लिए राष्ट्रीय कार्य योजना 2005 पर टिप्पणी लिखिए, दोनों अलग अलग क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा या फिर इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका ये है कि शिक्षा और विज्ञान का संबंध स्पष्ट कीजिए, हमारे देश के लिए विज्ञान क्यों आवश्यक है, ठीक है ना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा भाई। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका यह है कि माध्यमिक शिक्षा के पाठ्यक्रम में, माध्यमिक शिक्षा के पाठ्यक्रम के व्यवसायीकरण की आवश्यकता एवं महत्व का संक्षेप में वर्णन कीजिए, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन में इसको टिक कर लीजिएगा। Describe in brief the need and importance of vocationalisation of secondary education courses, ठीक है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा भाई। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, प्रयोजनवाद, ठीक है भाई, इंपॉर्टेंट है प्रयोजनवाद। प्रयोजनवाद बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है और हर साल जरूर आपका आ रहा है, मतलब कंटिन्यूअसली, ठीक है। प्रयोजनवाद क्या है? प्रयोजनवाद के मूलभूत सिद्धांतों का उल्लेख कीजिए, शिक्षा के विभिन्न पक्षों पर इसके प्रभाव की विवेचना कीजिए, या फिर प्रयोजनवाद के अनुसार शिक्षा के अर्थ को स्पष्ट कीजिए, या फिर प्रयोजनवाद के दर्शन की विवेचना कीजिए एवं वर्तमान शिक्षा प्रणाली में इसके महत्व की विस्तार से चर्चा कीजिए। प्रयोजनवाद भाई पढ़ के जाना है, ठीक है, इंपॉर्टेंट रहता है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा, काफी बार कंटिन्यूसली रिपीट हो रहा है, ठीक है, 2-3 साल से। आगे बढ़ते हैं भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय शिक्षा आयोग की सिफारिशों का उल्लेख कीजिए, भारतीय शिक्षा आयोग के प्राथमिक शिक्षा से संबंधित सुझावों को बताइए, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इतना नहीं है, ठीक है, एक बार पढ़ के चले जाना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, ये तीनों आपको करके जाने हैं भाई, ठीक है, रविन्द्रनाथ टैगोर और जे कृष्णमूर्ति और आपका महात्मा गांधी और विवेकानंद, है ना, क्या करके जाना है, इनके शैक्षिक विचार, ठीक है ना, इनके शैक्षिक विचार करके जाने हैं भाई आपको, इनके जो एजुकेशनल जो आइडियाज है ना, एक बार पढ़ के चले जाना कि जो आपके टैगोर थे उन्होंने उनके क्या शैक्षिक विचार थे, ठीक है ना, जो जे कृष्णमूर्ति थे उनके क्या शैक्षिक विचार थे, महात्मा गांधी के क्या शैक्षिक विचार थे, और विवेकानंद के अनुसार शिक्षा दर्शन को स्पष्ट कीजिए, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहते हैं, अलग अलग क्वेश्चन है, एक जरूर आएगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है, अपने क्वेश्चन में इसको टिक कर लो, इनमें से एक जरूर आएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि भाई बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है, त्रिभाषा सूत्र कंटिन्यूअसली 2 साल से लगातार आ रहा है त्रिभाषा सूत्र, ठीक है, करके जाना है, आता है आ जाएगा, ठीक है, और फिर देखते रह जाओगे। त्रिभाषा सूत्र पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, बस इतना ही आता है, ठीक है, शॉर्ट में ही आएगा, तो करके जाना है, ठीक है। और ये नेक्स्ट है आपका राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी और शैक्षिक अवसरों की समानता के बारे में संक्षेप में चर्चा कीजिए, ठीक है। दोनों अलग अलग क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोनों, त्रिभाषा सूत्र और आपका नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 1986, ठीक है। तो इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा। तो यही थे आपके कंटेम्प्रेरी एंड इंडिया एजुकेशन के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस।
दो पेपर आपके हो चुके हैं आई थिंक, है ना। और अब करते हैं थोड़े से विद्या क्वेश्चन बैंक की बात करते हैं। यही था आपका, ठीक है, चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप का बीएड फर्स्ट ईयर का Guess Paper. अब बात करते हैं थोड़ी आपके विद्या के क्वेश्चन बैंक की पीडीएफ के बारे में, ठीक है। तो ये जो आपका अनसोल्ड है ये है आपका बीएड फर्स्ट ईयर के विद्या के क्वेश्चन बैंक की पीडीएफ रोहिलखंड यूनिवर्सिटी की, ठीक है, 2024 की। ये आपका अनसोल्ड पेपर है, ठीक है। इस अनसोल्ड पेपर में से आपका 100% आपका हर साल पेपर आता है, ठीक है। अब इस अनसोल्ड पेपर के जो क्वेश्चन है उनका सॉल्यूशन इन विद्या के क्वेश्चन बैंक में दे रखा है। अब सीधी सी बात यही है, 100% जो एक एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन विद्या के क्वेश्चन बैंक में मिलता है और दूसरी चीज इजी लैंग्वेज में मिलता है, ठीक है ना। तो अगर आप बीएड फर्स्ट ईयर में हैं और रोहिलखंड यूनिवर्सिटी से बीएड कर रहे हैं और इस बार एग्जाम देने वाले हैं 2024 के अंदर, तो ये पीडीएफ्स आप मुझसे बाय कर सकते हो सारी की सारी, ठीक है। बहुत ही कम प्राइस में मैं आपको ये अवेलेबल करा रहा हूँ, बहुत सारे बच्चों ने ले भी ली है अभी तक, ठीक है। तो अगर आप बाय करना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर देना। मेरा व्हाट्सएप नंबर है eight four four five seven nine nine three three six, ठीक है। ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, ठीक है। अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए, और एक चीज़ का ध्यान रखना, ये जो पीडीएफ है ओनली हिंदी लैंग्वेज में ही अवेलेबल है, ठीक है ना। हिंदी लैंग्वेज में ही अवेलेबल है, मार्केट में हिंदी लैंग्वेज में ही आती है विद्या का क्वेश्चन बैंक, इंग्लिश में नहीं आता है। अब जो इंग्लिश मीडियम का जो छात्र है, ठीक है, वो क्या करेगा, उसके क्वेश्चन आते हैं कि सर हम क्या करें। जो इंग्लिश मीडियम का छात्र है भाई, आपको ना जाकर भी सूर्या का ही क्वेश्चन बैंक लेना पड़ेगा। अब क्या दिक्कत है सूर्या के क्वेश्चन बैंक में, है ना। जो हिंदी मीडियम का छात्र है, अगर वो उसने सूर्या बाय कर लिया है तो क्या दिक्कत है। दिक्कत ये है, हिंदी मीडियम में अगर आप सूर्या बाय करते हो या इंग्लिश मीडियम में करते हो, इंग्लिश मीडियम को तो करना ही पड़ेगा क्योंकि उसके पास तो कोई ऑप्शन नहीं है, है ना। लेकिन हिंदी मीडियम का जो छात्र है, अगर वो सूर्या बाय कर, सूर्या का क्वेश्चन बैंक बाय कर लेता है तो उसका उस सूर्या में जो अनसोल्ड में जो क्वेश्चन दे रखे हैं उसका सॉल्यूशन नहीं मिलता है। बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो सूर्या में नहीं मिलते हैं, लेकिन एक विद्या का क्वेश्चन बैंक ऐसा है जिसमें एक एक क्वेश्चन का आपको अनसोल्ड के सॉल्यूशन मिल जाता है विद इजी लैंग्वेज, है ना। तो अगर आप फर्स्ट ईयर में हैं तो ये व्हाट्सअप नंबर मैंने आपको दे दिया है, इस पर आप मैसेज करिएगा, हाई लिखिएगा और बोलना सर कि मुझे रोहिलखंड यूनिवर्सिटी की बीएड फर्स्ट ईयर की पीडीएफ चाहिए, तो मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। अगर आप ये शॉप से खरीदोगे, ठीक है, तो ध्यान से खरीदना। अगर आप ये दुकान से खरीदोगे सभी क्वेश्चन बैंक तो ध्यान से खरीदना, 2024 उस पर लिखा होना चाहिए, ठीक है ना, तभी वो आपके न्यू क्वेश्चन बैंक होंगे। 2024 उसके उस पर लिखा होना चाहिए और उसके अंदर उसके अंदर आपका 2023 का पेपर भी होना चाहिए, प्लस आपका 2022 का पेपर भी उसके अंदर होना चाहिए स्टार्टिंग में ही, तो वो आपका न्यू क्वेश्चन बैंक है, ठीक है। अगर ये दोनों चीज़ नहीं है तो वो आपका पुराना है, और 2024 नहीं लिखा है तो आपका पुराना है, ठीक है। तो ये बिल्कुल न्यू पीडीएफ है, 2024 की है, ठीक है। अगर ये आप शॉप से बाय करोगे, ठीक है, तो आपको ये कम से कम काफ़ी महंगी पड़ती है ना, 1080 के आसपास आपके पैसे इसमें लग जाते हैं, ठीक है। मुझसे अगर आप ये पीडीएफ बाय करोगे तो मैं सबके सब प्रोवाइड करा दूंगा। ये आपके पैडागोजी के सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है, और केवल तीन सौ रुपये में ये मैं सारी की सारी पीडीएफ आपको दे रहा हूँ और बहुत सारे बच्चे अभी तक बाय कर भी चुके हैं, ठीक है। ड्रामा एंड आर्ट की अगर मैं बात करूँ, ड्रामा एंड आर्ट का कुछ ऐसा सीन है, विद्या का जो पब्लिकेशन है वो ड्रामा एंड आर्ट की पीडीएफ मतलब ड्रामा एंड आर्ट का क्वेश्चन बैंक बनाता ही नहीं है, तो उस, उस केस में हम सूर्या का क्वेश्चन बैंक आपको देते हैं। और आईसीटी की ऐसी बात है, आईसीटी ना तो विद्या पब्लिकेशन बनाता है और ना ही सूर्या पब्लिकेशन बनाता है, ठीक है। तो उस केस में हम आपको आईसीटी की बुक प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है। तो टोटल आपका सिर्फ तीन सौ रुपये में मैं सारी सारी पीडीएफ आपको दे रहा हूँ, जिसमें आपका पैडागोजी सब्जेक्ट भी होगा और एक एक पीडीएफ होगी, प्लस आपका अनसोल्ड भी होगा, ठीक है। तो इस तरह से कुछ रहेगा, ठीक है। और काफ़ी पैसे आपके बच जाते हैं, अगर मैं बात करूँ कंपेयर करके तो सात सौ रुपये कहीं ना कहीं आपके बच जाते हैं, ठीक है। और इजी लैंग्वेज में आपको कंटेंट मिल जाता है, एक एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन आपको मिल जाता है। तो चलिए इतने रखते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपका नेक्स्ट पेपर के साथ। तो बने रहिएगा चैनल से, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करिएगा और अपने फ्रेंड को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, क्योंकि आप लोगों के एग्जाम स्टार्ट होने वाले हैं, ठीक है, ताकि उनको पता चले कि Guess Paper की सीरीज 2024 की स्टार्ट हो चुकी है रोहिलखंड यूनिवर्सिटी की। और बने रहेगा, खुश रहिएगा, ज़्यादा परेशान नहीं होना है। जो क्वेश्चन मैंने बताए हैं हंड्रेड परसेंट वही आएंगे, तैयार कर लेना उसको। और पीडीएफ चाहिए तो मेरा व्हाट्सअप नंबर इस पर मैसेज कर देना। तो चलिए मिलते हैं, नमस्ते, टाटा, थैंक यू, धन्यवाद।